हेलो एवरीवन, प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक वीडियो मिले। तो जैसे बच्चों देखिए, एकलव्य आवासीय विद्यालय के लिए जो हम बेहतरीन तैयारी कर रहे हैं और आप सभी को पता है कि 10 दिसंबर को हम मॉडल टेस्ट जो कि 100 नंबर का पूरा हम करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए आज की इस वीडियो में सर्वनाम बताऊंगा जो कि पिछले वीडियो में संज्ञा उसके प्रकार पढ़े थे, ठीक है ना। तो सर्वनाम देखिए जो कि इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं इसको, प्रोनाउन। तो यहाँ पर लिखा है देखिए प्रोनाउन। तो प्रोनाउन क्या होता है, वह शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होता है। इसका उपयोग वाक्य में बार बार एक ही संज्ञा के प्रयोग से बचने के लिए किया जाता है। जैसे राम स्कूल गया, वह पढ़ाई करता है, इस वाक्य में वह सर्वनाम है, ठीक है ना। मान लो देखिए राम के बारे में चर्चा चल रही है कि राम स्कूल जाता है, राम शहर जाता है, राम खाना खाता है, राम खेलता है। तो हम क्या है, राम बार बार ना प्रयोग करके हम उसकी जगह क्या कर रहे हैं, वह है, ठीक है ना। तो ये सारे वर्ड क्या हो जाते हैं, सर्वनाम हो जाते हैं। अब देखिए सर्वनाम बहुत सारे वर्ड हैं जो कि मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ। तो वह होगा, ठीक है ना। इसके बाद क्या होता है, हम, इसके बाद वे, ठीक है ना, और इसके बाद क्या हुआ, तुम। तो ऐसे वर्ड्स बच्चों जो सर्वनाम रहते हैं। वर्ड देखिए मैं, यह, इसका, ठीक है ना, उसका। तो ये सारे वर्ड्स रहते हैं बच्चों सर्वनाम रहते हैं, मतलब किसी का संबंध या हम किसी का नाम ना लेके प्रयोग करते हैं। तो वह, हम, वे, तुम, मैं, यह, इसका, ठीक है ना। ये सारे वर्ड्स क्या होते हैं, सर्वनाम होते हैं। चलिए अगर आप नोट कर लिए होंगे तो हम आगे बढ़ रहे हैं। अब सर्वनाम के क्या पढ़ेंगे, प्रकार, ठीक है ना, टाइप ऑफ प्रोनाउंस। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट जो है प्रोनाउन टाइप, ठीक है ना। प्रोनाउन के हमें क्या पढ़ना है बच्चों, टाइप पढ़ना है। तो देखिए प्रोनाउन के टाइप हैं, पहले पुरुषवाचक सर्वनाम। तो पुरुषवाचक यहाँ पर प्रोनाउन दिया है तो इसके हम पढ़ेंगे क्या डेफिनेशन, जो किसी व्यक्ति या वस्तु का बोध कराते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम। जैसे वह, हम, यह, वे, ये, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएंगे, पुरुषवाचक सर्वनाम। अभी इसके बाद हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रैक्टिस करके देखेंगे कि आपसे क्या बने हैं, क्या सीखे। पहले हम डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे, इसके बाद ऑब्जेक्टिव ने इसी हम आगे करेंगे, ठीक है ना। चलिए इसके बाद देखिए नेक्स्ट है सेकेंड नंबर, निजवाचक सर्वनाम। निज मतलब क्या होता है, जो स्वयं का अपना, ठीक है ना। जैसे यह है निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा, जो स्वयं के लिए प्रयोग होते हैं। यह है अपना, मैं, ठीक है ना। इस तरीके से हो जाएंगे स्वयं का अपना, तो जी क्या हो जाएंगे, निजवाचक सर्वनाम। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट संबंधवाचक सर्वनाम जैसे जो, जिसका, किसका, तो किसी का क्या है अपन संबंध बता रहे हैं, ठीक है ना। जो, जिसे, जिसे यहाँ पर संबंधवाचक जो दो वाक्यों को जोड़ने का कार्य करता है, दो वाक्यों को जोड़ेगा वह क्या हो जाएगा, संबंधवाचक रिलेटिव प्रोनाउन। इसके बाद देखिए नेक्स्ट टॉपिक, जो नेक्स्ट टाइप है प्रश्नवाचक, मतलब क्वेश्चन। क्वेश्चन वाचक यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्रोनाउन, प्रश्नवाचक सर्वनाम जो प्रश्न पूछने के लिए उपयोग होते हैं। तो सर्वनाम क्या हो जाएगा, मान लो मेरे पास एक पेन है तो यह पेन किसका है, किसका जो हो जाएगा, हम नाम न लेके क्या है, किसका प्रयोग कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, हिंदी में इनको ध्यान रखना है, जो कि प्रश्नवाचक सर्वनाम हो जाएगा, प्रोनाउन, ठीक है ना। कौन, क्या, किसका, ठीक है ना, किसे, और भी जो आगे हम लिख सकते हैं। चलिए इसके बाद नेक्स्ट देखिए निश्चयवाचक, तो जी प्रश्नवाचक कौन, क्या, किसे। अब निश्चयवाचक सर्वनाम में क्या हो जाते हैं बच्चों, जो निश्चितता प्रकट करते हैं, जैसे यह है, वही, जी क्या है निश्चय, एक हमें निश्चित पता चलती है कि हाँ यही है या वही है, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट है, और इसके बाद अनिश्चयवाचक सर्वनाम, कोई, कुछ, जो अनिश्चितता को व्यक्त करते हैं। अब इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्टिव जो कि लगाएंगे क्वेश्चन। अब हम डिस्क्रिप्शन पढ़ लिए, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, कोई, कुछ, ठीक है ना, पुरुषवाचक, प्रश्नवाचक सभी हम पढ़ लिए। अब देखिए यहाँ पर वस्तुनिष्ठ हैं जो कि आपके लिए तैयारी के लिए यहाँ पर लिखे गए हैं। निम्नलिखित में कौन सा शब्द सर्वनाम है, तो आपको प्रोनाउन बताना कौन सा शब्द हो जाएगा, प्रोनाउन बताइए। सर्वनाम राम, यह घर, और इसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पर क्या लिखा है, एक ऑप्शन कलम, तो यहाँ पर कलम है, तो यहाँ बताइए डी ऑप्शन जो कि वहाँ पर लिखा है कलम। तो राम, यह घर, कलम, तो क्या हो जाएगा, यह अभी हम देखे हैं जो कि सर्वनाम प्रोनाउन होगा, बी ऑप्शन सही। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वयं किस प्रकार का सर्वनाम है, मतलब स्वयं आपसे पूछा क्या यहाँ पर पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक, प्रश्नवाचक। अभी हम देखें तो हमारा बी ऑप्शन होगा निजवाचक सर्वनाम, निजवाचक प्रोनाउन हो जाएगा, ठीक है ना। सर्वनाम स्वयं हो जाएगा, यहाँ पर पूछे वर्ड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन किस प्रकार का सर्वनाम है। अब कौन पूछा है आपसे, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, निजवाचक। चलिए बताइए बच्चों, यहाँ पर देखिए आप, हम अभी पिछले पढ़े हैं जो कि हम कौन, ठीक है ना, कौन आ रहा है, किसी से हम पूछ रहे हैं कौन आया, कौन गया, तो ये क्या हो जाएंगे प्रश्नवाचक क्वेश्चन सर्वनाम, क्वेश्चन प्रोनाउन, क्वेश्चन प्रोनाउन हो जाएंगे जो कि हम अभी देखें, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम, बी ऑप्शन सही। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर नंबर का यह किस प्रकार का सर्वनाम है? पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, संबंधवाचक, अनिश्चयवाचक। यह क्या हो जाएगा बच्चों? निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा यह। इसके बाद क्वेश्चन फिफ्थ नंबर का है, कोई किस प्रकार का सर्वनाम है? कोई, यहाँ पर पूछा बच्चों कोई, ठीक ना, क्या निश्चयवाचक, क्या प्रश्नवाचक, क्या पुरुषवाचक, क्या अनिश्चयवाचक। अब देखो कोई आया, हमें क्या है, कोई आया है, कोई निश्चित हमें पता नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा? अनिश्चयवाचक सर्वनाम। तो सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो बच्चों इस टाइप से हमने क्वेश्चन किए, पांच ही प्रैक्टिस आज के लिए थे, और जो नेक्स्ट हमारा क्लास अगले दिन रहेगी तो आपको शाम छः बजे जुड़ जाना है, ठीक है ना, डेली क्लास के लिए आप प्रैक्टिस अच्छे से करना है। छत्तीसगढ़ एकलव्य आवासीय विद्यालय जो कि दस दिसंबर फॉर्म लास्ट डेट है, उसी के दिन हमारा टेस्ट रहेगा, तो आपको जुड़ जाना, सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।